गाइज, मैं आज आपको बताऊंगी कि मैं shading कैसे करती हूँ। अगर आपको वो टेक्निक अच्छी लगती है या वो तरीका अच्छा लगता है तो आप भी वैसे shading कर सकते हैं। तो shading हम दो तरीके से करते हैं, सभी दो तरीके से करते हैं। एक तो हम pencil का जो पॉइंट होता है हम ऐसे shading करते हैं, और एक हम shading ऐसे करते हैं। ये चारकोल pencil थी तो ये ग्रेफाइट pencil है, मैं इससे भी करके एक बार दिखाती हूँ। एक पॉइंट के साथ और एक इस तरीके से। तो देखिए इन दोनों में क्या डिफरेंस है। जब हम पॉइंट के साथ shading करते हैं और अगर हमें वो दोबारा इरेज करना है तो देखिए ये चारकोल pencil है, ये अच्छे से इरेज नहीं हुई। तो यहाँ पे जो मैंने अभी ग्रेफाइट pencil यूज़ की थी, तो इसके बाद अगर हम दोबारा से shading करते हैं या अलग डायरेक्शन में shading करते हैं तो देखिए एक अजीब सी लाइनें बन गई हैं, क्योंकि हम pencil को जब ऐसे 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 चलाते हैं तो वो पेपर पे वो छप जाता है और जब दोबारा अगर इरेज करना पड़ता है या उस जगह हमें कलर करना है तो फिर वो दोबारा मतलब अच्छे से shading हो नहीं पाती। और अगर हम ऐसे shading करते हैं तो इसमें कोई, जब हम pencil को ऐसे चला रहे हैं तो इसमें कोई लाइनें नहीं आ रही हैं। तो मुझे ऐसे shading करने में बड़ा अच्छा लगता है और ऐसे shading करते हैं तो ना बड़ा स्मूथ सा टेक्सचर आता है, मतलब कोई ये लाइनें नहीं आती। क्योंकि जब ये ऐसे shading होती है या हम बार-बार इरेज करना पड़ रहा है या कुछ भी है तो ऐसी लाइनें आ जाती है जो आपके ड्राइंग में बहुत बेकार लगती हैं। तो मैं तो यही वाली टेक्निक अपनाती हूँ, तो आप भी ऐसे shading कर सकते हैं। तो अगर हमें जैसे ये हमने shading किया, अगर इसे मर्ज करना है तो ये बहुत ईजिली मर्ज भी हो जाता है। देखिए इसे हमें मर्ज करना है। आप मर्ज करने के लिए, ब्लेंड करने के लिए कोई भी टूल यूज़ कर सकते हैं, आप ब्रश के साथ कर सकते हैं या किसी भी तरीके से कर सकते हैं, आप हाथ से भी कर सकते हैं। मैं तो सारे तरीके अपनाती हूँ, मैं तो हाथ से भी करती हूँ, ब्रश से भी करती हूँ, इससे भी करती हूँ। ये देखिए अगर हम इस ये वाला ये वाली shading को भी अगर हम ब्लेंड करते हैं तो ये देखिए ये लाइनें बड़ी बेकार लग रही हैं।
तो ये वाला तरीका मुझे तो बड़ा ख़राब लगता है। तो आप कमेंट बॉक्स में बताना कि आप shading कैसे करते हैं। तो मैं आपको अपने कुछ portraits दिखाती हूँ जिनमें मैंने इसी तरीके से shading की हुई है, तो आप लोग कमेंट करके बताना कि कैसे बने हैं। मेरे कुछ पुराने portrait हैं जिनमें मैंने इसी तरीके से pencil से shading करके यूज़ किया हुआ है। ये चारकोल pencil से बनाया हुआ है। जैसे ये, एक सेकेंड, ये देखिए, और मैं आपको जैसे ये वाला portrait है तो आप ये वाला एरिया जो देखेंगे तो इसमें आपको मतलब समझ ही नहीं आएगा कि pencil का के मतलब एक भी स्ट्रोक नज़र नहीं आएगा, क्योंकि मैंने इसमें इतना स्मूथली shading की हुई है। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर, यहाँ पे सारी जगह मैंने इसी तरीके से shading की है, क्योंकि ऐसे shading करने से बहुत स्मूथ shading होती है। तो ऐसी और portrait मैं आपको दिखा, जैसे ये चाइल्ड वाला portrait है, इसका तो मैंने फुल वीडियो बना के भी डाला हुआ है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगी, आप वहां से जाके देख सकते हैं इस फुल वीडियो को। तो इसमें भी मैंने, आप देख सकते हैं कि एक कितनी स्मूथनेस है shading में। तो मैंने इसमें भी यही टेक्निक यूज़ की है, मैंने इसमें भी ऐसे ही shading की है, क्योंकि pencil को बिल्कुल लाइट, ऐसे लाइट चला के उसके बाद इसको ब्लेंड किया हुआ है। और एक चीज़ और, जब भी आप बच्चे के फेस मतलब बच्चे का portrait बना रहे हैं तो बच्चे के portrait पे कभी भी मतलब कि ज़्यादा लाइंस नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि कि बच्चे का फेस एक क्यूट लगता है, एक मतलब एक स्मूथनेस होती है देखने में। तो जब ज़्यादा हम ऐसे लाइन ऐसे घिस देते हैं तो वो है ना, वो क्यूटनेस और वो मतलब वो चाइल्ड वाला वो लगता ही नहीं है। तो ऐसे नहीं बनाना चाहिए। तो बच्चे के फेस में, तो अगर आप बच्चे का portrait बना रहे हैं तो उसके लिए तो आपको pencil को और लाइट चलाना चाहिए और बड़े ध्यान से, क्योंकि बच्चा है तो बच्चे को बड़े, बच्चे का portrait भी बड़े प्यार से बनाना पड़ता है। क्योंकि अगर आप बहुत रफ pencil चला देंगे या बहुत हार्ड चलाएंगे तो वो स्मूथनेस बच्चे के फेस में नहीं आती है आपकी ड्राइंग्स में। तो मैं आपको अपनी और कुछ ड्राइंग्स दिखाती हूँ, ये भी आपने देखा होगा। देखिए, हाँ, ये वाला portrait मेरा पुराना है, तो मैंने इस, इसकी मेरे पास कोई वीडियो नहीं है तो मैंने यूट्यूब पे नहीं डाली हुई इसकी वीडियो। तो ये वाला भी जब मैंने बनाया था, अब आप इसका फेस आप ध्यान से देखिए, आप ध्यान से देखिए, इसमें आपको कहीं पे भी कोई लाइन ही नज़र नहीं आएगी।
क्योंकि लाइनें तब आती हैं जब आप pencil को ऐसे चलाते हैं, और जब आप pencil को ऐसे चलाते हैं तब आपके portrait पे, आपके ड्राइंग्स पे कोई लाइन नहीं आती है। तो इससे मुझे मतलब बहुत हेल्प मिलती है। तो जब भी मैं ड्राइंग वगैरह बनाती हूँ तो मैं हमेशा मेरे सारे ड्राइंग्स में, सारे पोर्ट्रेट्स में मैं इसी तरीके से shading करती हूँ। इस वीडियो में मैंने पूरी कोशिश की है आपको समझाने के लिए कि मैं मैं shading कैसे करती हूँ। अगर आप भी वैसे shading करने के लिए ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि लोग वीडियो देखते ज़रूर हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको कैसे समझ में आएगा। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं ऐसी ही आपके लिए वीडियो लाती रहूँगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी पर्टिकुलर किसी चीज़ पे ड्राइंग बनाऊं या मैं ये ड्राइंग्स टूल के बारे में या किसी भी shading या किसी भी और चीज़ के रिलेटेड मैं कोई वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.